नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 11 दिसंबर। आज हम लोग देखेंगे द बिग न्यूज में ह्यूमन राइट्स डे 2022 के बारे में, मानवाधिकार दिवस। अब देखिए, जैसा कि आपको पता है कल थी 10 दिसंबर और कल ही के दिन मनाया जाता है ह्यूमन राइट्स डे। अगर इस वर्ष की बात करें तो ह्यूमन राइट्स डे जो है उसका थीम जो था वो था dignity, freedom and justice for all. ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसको आप प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस आंसर राइटिंग में, इवन ये टॉपिक तो ऐसा है जिसके ऊपर निबंध भी आते हैं, तो एसे राइटिंग में भी आप इस थीम के साथ अपनी आंसर की, अपने एसे की शुरुआत कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है UDHR 75। इसका मतलब क्या है? UDHR का मतलब होता है Universal Declaration of Human Rights, और 75 का मतलब है यहां पर कि आने वाला जो वर्ष 2023 है, इस वर्ष में जो यूनाइटेड नेशंस का ह्यूमन राइट्स है इसको पूरे हो जाएंगे 75 वर्ष। जैसा कि आपको पता है कि 10 दिसंबर 1948 में इन अधिकारों की घोषणा करी गई थी, जिसको बोलते हैं Universal Declaration of Human Rights. तो 1948 से लेकर और 2023 में इसको 75 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं। इस वजह से आप देखोगे यहां पर यूनाइटेड नेशंस के द्वारा पूरे एक वर्ष का, बड़े ध्यान से सुनिएगा, पूरे एक वर्ष का कैंपेन चलाया जाएगा, यानी कि अगले वर्ष 10 दिसंबर 2023 तक जो मानवाधिकार हैं इसको लेके जागरूकता फैलाना, इसको लेके बहुत सारे प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज कराना, ये सारा काम यूनाइटेड नेशंस के द्वारा किया जाएगा। थीम फिर से मैं बता देता हूं, dignity, freedom and justice for all. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। अब अगर बात करते हैं थोड़ा सा बेसिक के बारे में कि ये UDHR जो है, ठीक है, इसमें टोटल नंबर ऑफ 30 आर्टिकल्स हैं और एक प्रियम्बल भी आता है जिसमें पूरी तरीके से बताया गया है कि मानवाधिकार जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, एक व्यक्ति को अपने सर्वांगीण विकास के लिए किन अधिकारों की ज्यादा आवश्यकता होती है। एक मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, इसको जो ध्यान से सुन लेगा ना उसको एक आंसर के लिए ना आप समझ लो कि मैं ब्रह्मास्त्र दे दे रहा हूं यहां पे। देखो, हमेशा जब भी मानव अधिकार की बात होगी ना, इस लाइन को चाहो तो रट लो, कहीं पे लिख लो। अगर नेशनैलिटी की बात करते हैं यानी कि राष्ट्रीयता की, जहां पर कोई व्यक्ति रहता है उसका लिंग क्या है, उसकी राष्ट्रीयता क्या है, उसका धर्म क्या है, उसकी भाषा क्या है, इसके अलावा और भी कोई स्टेटस, इन सारे कारकों के अलावा और भी जो भी स्टेटस हो सकता है, सारे मुद्दों पर बिना किसी भेदभाव के हर मनुष्य के साथ एक समान व्यवहार करना, इसी को बोलते हैं मानव अधिकार। और ये हर व्यक्ति का अधिकार है। देखिए, जैसा मैंने आपको बताया यहां पर 30 आर्टिकल्स हैं, तो इसका जो आर्टिकल 1 है आप इसको भी मेंस उत्तर राइटिंग में कोट कर सकते हैं कि UDHR के आर्टिकल 1 से आप इस तरीके से ना अपने आंसर्स की शुरुआत कर सकते हैं और ये बहुत अच्छा इंपैक्ट डालेगा। देखिए, साफ-साफ लिखा हुआ है, all human beings are born free and equal in dignity and rights, है ना। तो जो अगर देखा जाए कायदे से इस वर्ष की जो थीम है वो भी इसी आर्टिकल वन से मिलती जुलती है कि यानी जो भी व्यक्ति की गरिमा होती है, उसकी स्वतंत्रता होती है और जो न्याय होता है, ये सबके लिए होना चाहिए। हर व्यक्ति जो है वो उसने जन्म लिया है एक ही प्रकार से, तो जब एक प्रकार से व्यक्ति जन्म लेता है तो व्यक्तियों के बीच में भेदभाव क्यों यहां पर होता है? अब यहां पर देखोगे आप ना, देशों की बात कर लें, ठीक है, या फिर समय समय की बात कर लें, टाइम की बात कर लें, दोनों का हमारे अधिकारों में, हमारी स्वतंत्रता में और हमारी विचारधारा में, यानी कि हमारी आइडियोलॉजी में बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है। कैसे? देखो, किसी समय पे जो राजतंत्र होता था, ये भी एक विचारधारा थी जिसको मोनार्की बोलते हैं, ठीक है, इसको बहुत अच्छा समझा जाता था, परंतु धीरे धीरे देखा गया कि किस तरीके से राजा जो है वो तानाशाह बन जाता है। अब कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका, ये तीनों ही चीजें एक ही व्यक्ति के अंदर आ जाती हैं, ठीक है, तो लोग इससे भी परेशान हो गए। राजतंत्र के बाद देखा जाता है कि भाई लोकतंत्र आया, अब लोगों को लगा कि हम सरकार चुनेंगे, हम हमारे ऊपर हमारे लिए कौन नियम बनाएगा ये हम डिसाइड करेंगे। तो ये विचारधारा हो सकता है आज से 500 वर्ष बाद लोकतंत्र के बाद भी कोई एक्स विचारधारा आएगी, उस समय वो विचारधारा बहुत अच्छी हो जाएगी। इसी प्रकार बात करी जाती है, ये तो बात हो गई समय की, समय के साथ साथ स्वतंत्रता की बात होती है। अब राजतंत्र की बात जब करेंगे या तानाशाही की बात करेंगे तो उस समय लोगों को प्रश्न पूछने की आजादी नहीं है, ठीक है, लोग जो हैं उनके लिए नियम बना दिए जाते हैं कि भाई आप ये काम करेंगे, ये नहीं करेंगे। जैसे जैसे राजतंत्र से लोकतंत्र में आते हैं तो उनको फ्रीडम भी मिलना स्टार्ट हो जाती है। उसी प्रकार से अधिकारों की यहां पर बात आ जाती है। अब देशों की अगर बात करें तो आप अगर उदाहरण के तौर पे अफगानिस्तान का उदाहरण ले लीजिए, ठीक है, तो अफगानिस्तान में जिस तरीके से तालिबान ने वापस से अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया, तो अब वहां पे अगर अधिकार की बात करें या फ्रीडम की बात करें तो ये इसके मायने पूरी तरीके से चेंज हो गए। अगर चार पांच वर्ष पहले वाला तालिबान आप देखोगे तो वहां पर जाहिर सी बात है वहां के लोगों के अधिकार, चाहे वो पुरुष हो महिला हो कोई भी हो, उसके बहुत व्यापक रूप में थे, उसको बहुत सारी स्वतंत्रताएं मिली हुई थी। परंतु जिस तरीके से देशों के अंदर सरकारें चुनी जाती हैं, जिस तरीके से देशों का राजनीतिक संरचना होती है, वो कहीं ना कहीं दिखा देती है कि उनके पास क्या अधिकार हैं, क्या स्वतंत्रताएं हैं। अब अगर बात करी जाती है कि एक मैं आपको सामान्य तौर, तौर पे बात बताऊं तो हमेशा से अगर ओवरऑल पूरी दुनिया की आप बात करो तो ऐसा बोला जाता है कि पुरुषों के पास ज्यादा अधिकार हैं इन कंपैरिजन टू महिलाएं होती हैं, ठीक है। जो हमारे ट्रांसजेंडर्स होते हैं या L G B T I Q समूह के जो लोग होते हैं, इन समुदायों को अब अधिकारों की बातें होने लग गई हैं इनके लिए, ठीक है। भारत के अंदर की बात करेंगे तो नवतेज सिंह जौहर जो केस था, उसके बाद से जो धारा 377 है इसको असंवैधानिक घोषित करा गया।
तो समय जो है ना वो लगातार अधिकारों में बढ़ोतरी करता जाता है, परंतु उसके लिए ना जागरूकता फैलाना बहुत ज्यादा आवश्यक है। और यही कहीं ना कहीं स्टार्ट होता है कहां से, जब हम लोग बात करते हैं यूएन की, तो 1948 में मानव के अधिकारों की बात हो रही है। अब देखिए मानव के अधिकार में वो हर एक अधिकार सम्मिलित है जिससे मानव का एक सर्वांगीण विकास हो सकता है। अब यहां पर जो ये मानव है ना, मानव में स्त्री पुरुष यानी कि मेल फीमेल ट्रांसजेंडर एलजीबीटीआईक्यू सब कोई यहां पर सम्मिलित हो जाता है, ठीक है। तो बिना किसी जाति के, बिना किसी लिंग के, राष्ट्रीयता के, भाषा, धर्म, किसी भी आधार पे एक व्यक्ति के साथ आप जो काम करेंगे वही दूसरे व्यक्ति के साथ भी करेंगे, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा यहां पर, चाहे वो उसकी जीवन से जुड़ा हुआ हो या वो उसकी फ्रीडम से हो। गुलामी की बात करी जा रही है, स्लेवरी की बात करी जा रही है, अभिव्यक्ति की आजादी होनी चाहिए। ये आप नहीं कह सकते कि भाई पुरुषों को बोलने की आजादी है, महिलाओं को बोलने की आजादी नहीं है। महिलाएं जो हैं वो केवल घरेलू कामकाज करेंगी, पुरुष जो हैं वो बाहर जाके जॉब करेंगे। तो ये तो मैं आपको बहुत बेसिक चीजें बता रहा हूं। अब मैं यहां पर आपको दिखाता हूं, यहां पर जो मैंने आपको बताया था तो टोटल 30 आर्टिकल्स होते हैं आपके लिए। देखिए ऐसा नहीं है कि सारे आर्टिकल्स आपको रटने हैं, बिल्कुल भी नहीं। जो मुख्य मुख्य आर्टिकल्स हैं एटलीस्ट आप उनको समझ तो सकते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये स्क्रीनशॉट दे दिया है। ये यूनाइटेड नेशंस की ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने निकाला है, शॉर्टकट में सारी चीजें लिखी हुई हैं यहाँ पर। इसको देख के ना आप ज्यादा आसानी से चीजों को याद कर लेंगे। देखिए जैसे मैंने आपको बताया था पहला आर्टिकल जो था उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था I am born free and equal and all human beings should be treated in the same way. सारे मानव जाति को एक ही तरीके से ट्रीट करना चाहिए, ठीक है। मैं अपने जो राइट्स हैं उनको क्लेम करता हूं, क्या ही मेरा जो सेक्स है, जो मेरी वंश, मूल वंश है, जो मेरी भाषा है, धर्म है, या जो भी मेरी सामाजिक स्थिति है, उन सबको किनारे करके मैं अपने राइट्स चाहता हूं, मैं अपने अधिकार चाहता हूं। मुझे जीने का अधिकार है स्वतंत्रता के साथ, सुरक्षा के साथ। किसी को अधिकार नहीं है कि वो मुझे टॉर्चर कर सके। अब इस टॉर्चर का मतलब हो जाता है मानसिक शोषण भी हो सकता है, शारीरिक शोषण भी हो सकता है। अब यहां पर देखोगे कि no one has to right to treat और स्लेव एज अ स्लेव, ठीक है। किसी को अधिकार नहीं बनता कि वो दूसरे मानव को दास की तरह ट्रीट करे, उससे काम करवाए। This law is same for everyone. Trial should be public. जो भी ट्रायल्स होते हैं न्यायपालिका में उनको पब्लिक करना चाहिए, ये नहीं कि आप एक बंद कमरे के अंदर किसी व्यक्ति को सजा सुना दीजिए। तो ऐसे आप देखोगे ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहां पर शब्दों का प्रयोग हुआ है। ऐसे ही शब्द आप मेंस उत्तर राइटिंग में, एस्से में यहां पर आप लिखेंगे और इन सब आर्टिकल से ना आप अपने एस्से की शुरुआत कर सकते हो। इस वजह से ये सारे आर्टिकल्स ना एक बार आप देख जरूर लीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं ये। अगर इसी के साथ साथ भारत में मानवाधिकार की बात करें तो देखो, अगर कॉन्स्टिट्यूशन की आप बात करोगे ना तो यहां पर हमारे मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि 12 से 35 तक और 36 से 51, ये आर्टिकल्स में ना हमारे जो मानव अधिकार हैं उनके बारे में जिक्र है। अब देखोगे अपने मौलिक अधिकार को अगर आप ध्यान से, तो यहां पर देखिए इक्वालिटी के भी आपको अधिकार मिलेंगे 14 से 18 तक, समानता का अधिकार, ठीक है। 17 की बात करेंगे तो अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट में अधिकार मिलेगा। इसी में आपको यहां पर मौलिक अधिकारों में जो धर्म की स्वतंत्रता होती है उसके भी अधिकार हैं। यहीं पर जो अल्पसंख्यक होते हैं उनको भी अधिकार दिए गए हैं। तो समाज के हर एक वर्ग को यहां पर मौलिक अधिकार जो है उनको दिया गया है। यहां पर नीति निर्देशक तत्वों की बात करेंगे तो गर्भवती महिला की बात करेंगे, वृद्धों की बात करेंगे, इसी के साथ साथ सभी समान काम के लिए समान वेतन, तो यहां पर भी देखिए पुरुष और स्त्रियों के बीच में जो समानता है उसको बताया गया है, ठीक है। हमारे देश में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, इसी प्रकार से जो राज्य मानवाधिकार आयोग है उसको भी यहां पर बनाया गया है अधिनियम के अंतर्गत। तो एक तरह से यह भी क्या है, वैधानिक निकाय है। तो ये सारे प्रयास भारत के अंदर हैं, इनको भी आपको समझना पड़ेगा। चलिए आज का मेरा प्रश्न मानव अधिकार से ही रहेगा। जो एनएचआरसी है यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, मेरे को बताइए ये किस अधिनियम के अंतर्गत बनाया गया है और इसमें जो सदस्य होते हैं उनकी जो नियुक्ति होती है वो किसके द्वारा करी जाती है, उस समिति में कौन-कौन शामिल होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं। जो भी इस क्वेश्चन का सही आंसर देगा अगले बिग न्यूज के सेशन में मैं उसका नाम अनाउंस करूंगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं। कमेंट करके जरूर बताइएगा इस सेशन आपको कैसा लगा। मिलते हैं आपसे अगले बिग न्यूज के सेशन में एक नए बर्निंग टॉपिक के साथ। तब तक अपनी पढ़ाई करते रहेंगे सभी लोग, स्वस्थ रहेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।